हिमाचल प्रदेश इंटक पूर्व प्रदेशाध्यक्ष बावा हरदीप सिंह पर आज कालका के साथ लगते परवाणू क्षेत्र में जानलेवा हमला होने की खबर है। बताया जा रहा है कि इंटक पूर्व प्रदेशाध्यक्ष हिमाचल प्रदेश बावा हरदीप सिंह सुबह 11 बजे के करीब परवाणू सेक्टर चार से अपने निवास स्थान से निकले थे कि कुछ युवकों ने उन पर जानलेवा हमला बोल दिया। इस लड़ाई में बावा हरदीप सिंह घायल हो गए। घायल अवस्था में उन्हें परवाणू क्षेत्र के ईएसआई अस्पताल में ले जाया गया। इसके बाद उन्हें चंडीगढ़ पीजीआई रेफर कर दिया गया। यह भी पता चला है कि बावा हरदीप सिंह पर तेजधार हथियारों से हमला किया गया है। इस हादसे में बावा हरदीप सिंह के सिर और टांगों में काफ़ी चोटें आई हैं। इस जानलेवा हमले के बाद परवाणू क्षेत्र में माहौल तनावपूर्ण हो गया है। बावा हरदीप सिंह कांग्रेस कार्यकाल में बोर्ड चेयरमैन भी रह चुके हैं। गौरतलब है कि बावा हरदीप सिंह पर पहले भी जानलेवा हमला हो चुका है। फिलहाल परवाणू में तनाव की स्थिति बनी हुई है और पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है। इस खबर की सूचना के बाद बावा हरदीप सिंह की हमले में घायल की फोटो और वीडियोस सोशल मीडिया पर भी खूब वायरल हुई।